हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। दोस्तों, मामला पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है। जी हाँ, बिल्कुल, जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा कि पाकिस्तान के ऊपर एक और सर्जिकल स्ट्राइक हुई है। जी हाँ, आपको सोचने वाली बात है, डरने की ज़रूरत नहीं है या चौंकने की ज़रूरत नहीं है। और भारतीय मीडिया की तरफ बहुत ज़्यादा इसमें खबर नहीं है, भारतीय मीडिया की ही खबर है। हिंदुस्तान जो न्यूज़ चैनल है उसका अपना एक रिकॉर्ड आया या एक न्यूज़ आई जो न्यूज़ फ्लैश हुई, जिसके ऊपर मैं आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। और इसका एक छोटा सा एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे कि असलियत में पाकिस्तान पर इस बार सर्जिकल स्ट्राइक किसने की। तो दोस्तों, सबसे पहली बात, पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक की ईरान ने, और ईरान ऐसा तीसरा देश बन चुका है जिसने पाकिस्तान में घुसकर दूसरे, अ, पाकिस्तान में घुसकर आतंकवादियों को मारने का दावा किया है। अब मामला क्या है इसे समझिए। मामला ये है, सबसे पहले थोड़ा सा नक्शे के अंदर अगर आप देख लें तो यहां आपको कुछ नक्शा दिखाई देगा जिसमें आपको पाकिस्तान, ईरान और इनकी लोकेशन नजर आएगी। ये हमारा प्यारा भारत, और भारत, भारत से इधर की तरफ ईरान और सॉरी पाकिस्तान, अफगानिस्तान, और पाकिस्तान से अगला पड़ोस ईरान का। अब ऐसी सिचुएशन में अगर आप देखेंगे तो पाकिस्तान और ईरान की बहुत ज़्यादा अच्छी सी दोस्ती नहीं है, और कम से कम तब से, कम से कम तब से जब से पाकिस्तान जो है ईरान में 1979 के अंदर रेवोल्यू-, अ, 1978 में ईरानियन रेवोल्यूशन हुआ, और उसके बाद पाकिस्तान जो है वो अमेरिका के पक्ष में था और ईरान जो है वो अमेरिका के विरोध में खड़ा हो गया, अगेंस्ट अमेरिका हो गया। उसके बाद पाकिस्तान और अमेरिका, पाकिस्तान और ईरान के बीच शिया वर्सेस सुन्नी, ईरान के अंदर शिया बहुत ज़्यादा, मैक्सिमम पॉपुलेशन शिया, और पाकिस्तान के अंदर सुन्नी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा। ऐसी सिचुएशन के अंदर ईरान के अंदर ईरान और पाकिस्तान जो भले ही दो मुस्लिम देश हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शिया वर्सेस सुन्नी के नाम पर दोनों के बीच में लड़ाई झगड़ा होता रहता है। अब ऐसी सिचुएशन में, ऐसी सिचुएशन में ईरान ने पाकिस्तान पर अब हमला क्यों किया, इसका मामला समझिए। असलियत में कुछ दिन पहले पाकिस्तान के अंदर हजारा मुस्लिम्स, पाकिस्तान, भाई पाकिस्तान एक ऐसा देश जो कि आइडियोलॉजिकल बैंक्रप्सी के बिहाफ पर बनाया गया। आइडियोलॉजिकल बैंक्रप्सी का मतलब यह है वैचारिक तौर पर बिल्कुल कंगाल देश है, वैचारिक नाम की कोई चीज़ नहीं है, विचार नाम की कोई चीज़ नहीं है। बना ही इस्लाम के नाम पर था, लेकिन असलियत में इस्लाम खुद वहां पर कुछ नहीं था। इस्लाम दुनिया के दुनिया बाकी देशों में भले ही हो, पाकिस्तान में कम से कम इस्लाम नहीं था। पाकिस्तान में इस्लाम को मानने वाले कम, जो पाक, क्योंकि पा-, इस्लाम के नाम पर जो पाकिस्तान बनाने वाला व्यक्ति था वो खुद इस्लाम में जो चीज़ें बैन थी वो सारे काम करता था।
शराब से लेकर पॉक तक, यानी सुअर के मांस तक सब खाता था जिन्ना। तो अब ये कहा जाए कि पाकिस्तान जो है वो इस्लाम के नाम पर बना, तो कम से कम बनाने वाला व्यक्ति इस्लाम को नहीं मानता था। अब ऐसे में आइडियोलॉजिकल बैंक्रप्सी नहीं कहें तो क्या कहा जाएगा। अब ऐसे में पाकिस्तान ने सबसे पहले ऑब्वियस सी बात है क्या किया, पाकिस्तान ने अपनी माइनॉरिटी, पाकिस्तान के अंदर जितना भी हिंदू माइनॉरिटी या सिख माइनॉरिटी थी, अप्रॉक्सीमेट 14 से लेकर 20% के बीच में थी जब पाकिस्तान बना। मैक्सिमम को मार मार के या तो माइग्रेट करवा दिया और वो भारत आ गए, या फिर उन्हें कन्वर्ट करवा दिया गया फोर्सफुली। कन्वर्जन हुआ फोर्सफुली या फिर माइग्रेट हुआ, माइग्रेशन हुआ फोर्सफुली इंडिया की तरफ। और यही कारण है कि मजबूरी में इंडिया को सीएए जैसे कानून लाने पड़े जिनके ऊपर प्रोटेस्ट काफी सारा हुआ। अब यहां पाकिस्तान, भाई जिसे लड़ने की आदत पड़ जाए तो नारा लगाया था पाकिस्तान ने, लड़के लेंगे पाकिस्तान। सोलह दिसंबर, सोलह अगस्त, सॉरी, सोलह अगस्त 1946 को नारा लगाया, लड़के लेंगे पाकिस्तान। और उसके बाद जिस तरीके से भारत के अंदर सांप्रदायिक दंगे भड़के और बंगाल, बंगाल के अंदर नोआखली और पूरे के पूरे बंगाल को खाली करवा दिया गया, बांग्लादेश जो आज के दिन है वहां हिंदुओं से खाली करवा दिया गया। तो आप समझ सकते हैं लड़के लेंगे पाकिस्तान का मतलब यह था कि हम लड़ेंगे। लड़ने वाले जो लड़ना एक बार उन्होंने शुरू किया उसके बाद वो लड़ना खत्म नहीं हुआ, वो लगातार केवल और केवल लड़ते चले गए और इस हद तक लड़ते चले गए कि मामला जो था उनके हाथ से खुद ही निकल गया। नतीजा क्या हुआ, पहले उन्होंने माइनॉरिटीज को मारा, माइनॉरिटीज को मारने के बाद जब लड़ने की आदत अभी भी बची हुई है लेकिन माइनॉरिटीज नहीं बची हुई, अब माइनॉरिटी नहीं बची हुई लेकिन लड़ने की आदत बची हुई है, तो अब उन्होंने मुसलमानों ने ही मुसलमानों को अपने आधार पर, क्योंकि डिविसिव पॉलिटिक्स हो गई ना, और जो डिविसिव पॉलिटिक्स करता है, जो विभाजनकारी नीति राजनीति करता है, उसकी विभाजनकारी राजनीति जो है, डिविसिव पॉलिटिक्स जो होती है, वो हमेशा डिवीजन जानती है, लोगों को बांटना जानती है। वो हमेशा डिवीजन जानती है, लोगों को बांटना जानती है। पाकिस्तान उसी डिविसिव पॉलिटिक्स का शिकार था। वहां पॉलिटिक्स शिकार तो खैर क्या, पॉलिटिक्स, डिफेंसिव पॉलिटिक्स उसकी सबसे ज्यादा, ज्यादा बड़ी कमजोरी थी। विभाजनकारी राजनीति जो थी उसकी सबसे बड़ी कमजोरी कहो, सबसे बड़ी बुराई कहो, वो यही थी। इसी विभाजनकारी राजनीति के चलते पाकिस्तान से बांग्लादेश अलग हुआ। बांग्लादेश अलग होने के बाद भी हिस्ट्री से अगर आप नहीं सीखेंगे तो दोबारा हिस्ट्री दोहराई जाएगी। पाकिस्तान ने नहीं सीखा, अड़ियल बुद्धि है, जिद्दी देशों लोगों का देश है और कुछ बिल्कुल ही छोटे से समूह के पंजे में इस तरीके से आया हुआ है कि वो किसी को दूसरे को उभरने भी नहीं देते। पाकिस्तान जिस तरीके के लोगों का देश है, वहां उन्होंने अपने इतिहास से शिक्षा नहीं ली। नतीजा उसका यह रहा कि पाकिस्तान जो है पहले हिंदू और सिखों को मारा, जब हिंदू सिखों को मारने के बाद उन्हें खत्म कर दिया गया तो उसके बाद सीधा सा असर था कि अब वो इस्लाम के अंदर भी डिवीजन्स ढूंढने लगे और इस्लाम में डिवीजन्स में एक तो अहमदिया, एक अहमदिया और उसके बाद शिया, उसके बाद अगर आप शियाओं को देखेंगे तो उसके बाद बहुत से दूसरे जैसे कादियानी से लेकर बहुत सारे दूसरे इस तरीके के सेक्शंस थे जिनके ऊपर पाकिस्तान में अत्याचार होना शुरू हुआ। और जिस तरीके से अत्याचार होना शुरू हुआ, उतार उतार के गाड़ियों में से उतार उतार कर पूरी की पूरी उनके घरों में घुस घुस कर मारे जाने लगे। और उसका बेस्ट एग्जाम्पल है बलूचिस्तान। ये एक नक्शा जिसके अंदर मोटे तौर पर ईरान और पाकिस्तान को दिखाया गया है, लेकिन यहां अगर आप देखेंगे तो आप लोगों को हजारा मुस्लिम्स जो कि शिया होते हैं, इन हजारा मुस्लिम्स के ऊपर होने वाले अत्याचार को यहां पर प्रोटेस्ट करते हुए लोग दिखा रहे हैं, दिखाई देंगे। Stop Hazara genocide, stop Shia genocide, now it is the time, time Hazara on the world unite, या जो भी Pakistan support support stop supporting Taliban, Hazaras because stop murdering Hazaras because of ethnicity. और सबसे बड़ी बात यह है, ग्यारह हजारा माइनर्स जो छोटे बच्चे थे उनको मार दिया गया। ग्यारह इस तरीके डेड बॉडीज पूरे पाकिस्तान में प्रोटेस्ट, पूरे पाकिस्तान में तो खैर क्या प्रोटेस्ट हुआ, मोटी बुद्धि जानवरों के लोग हैं, लेकिन समस्या समझिएगा, वहां हजारों को मारने की वजह से जो प्रोटेस्ट पूरी दुनिया में हुए, पाकिस्तान ने बड़ी ही बेशर्मी से उसे झेल लिया और मामले को दबा दिया। मजे की बात यह, इन्हें मारने वाला कोई पकड़ा ही नहीं गया, जबकि एक गरीब माइनर्स थे, छोटे छोटे बच्चे थे जिन्हें मारा गया। तो इसी का असर क्या हुआ? इसी का असर यह है कि कहीं ना कहीं उसके अगेंस्ट में, पाकिस्तान के अगेंस्ट में इस तरीके के प्रोटेस्ट्स चालू हो गए ईरान में। ईरान क्योंकि शिया है, हजारा शिया है, अब ऑब्वियस सी बात है भाई भाई वाला अगर मामला आया तो प्रोटेस्ट चालू हुए। ईरान के अंदर पाकिस्तान के अगेंस्ट प्रोटेस्ट चालू हुए और ईरान की गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर है। नतीजा क्या कि पाकिस्तान के अंदर जो आतंकवादी ग्रुप हैं, पाकिस्तान के अंदर जो आतंकवादी ग्रुप्स थे, उन पाकिस्तान के अंदर आतंकवादी ग्रुप्स ने ईरान के ऊपर प्रेशर क्रिएट करने के लिए के वजह के लिए बॉर्डर एरियाज के ऊपर प्रेशर बनाना शुरू किया। ईरान पहले ही फ्रस्ट्रेटेड है पाकिस्तान से। बॉर्डर एरियाज इस तरीके के पोरस हैं कि यहां से क्रॉस करके इन एरियाज को डिस्टर्ब किया जाता है। और मजे की बात यह है, पाकिस्तानी आर्मी इन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को, पाकिस्तानी आर्मी जैसे कि आपको बताया आदत है कि आईएसआई से लेकर पाकिस्तानी आर्मी तक ये दोनों के दोनों पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को संभालते हैं। तो इन्होंने अपने यहां के जो भी आतंकवादी हैं ईरान को डिस्टेबलाइज करने के लिए यहां भेजना जारी रख रखा है। और यही रीजन है कि ईरान का जो ईस्टर्न पार्ट है, ईरान का जो पूर्वी इलाका है, वो डिस्टर्ब्ड है।
ईरान का ईस्टर्न पार्ट, ईरान का पूर्वी इलाका बिल्कुल डिस्टर्ब्ड है और इन टेररिस्टों से बहुत परेशान है। ये चीज ध्यान रखिए कि जब इंडिया ने उरी के, उरी का बदला लेने के लिए सर्जिकल स्ट्राइक किया था तो पाकिस्तान के ऊपर ईरान की तरफ से भी बम्बार्डमेंट हुई थी। ईरान की तरफ से भी उस टाइम पर भी बम्बार्डमेंट हुई। और मजे की बात यह कि अफगानिस्तान ने भी पाकिस्तान के इलाकों पर तोपें चलाई, बम्बार्डमेंट किया। नतीजा क्या, पाकिस्तान प्रेशर में आ गया कि मेरे साथ हुआ क्या, मेरे तीनों ही पड़ोसी मेरे खिलाफ खड़े हुए हैं। पाकिस्तान इंडिया के खिलाफ कुछ नहीं कर पाया। अब दोबारा ऐसा ही हुआ। ईरान को गुस्सा तो था ही हजारा मुस्लिम्स के मामले के अंदर, पाकिस्तान से खफा था, खार खाए बैठा था, गुस्से में था। नतीजा क्या हुआ, जैसे ही उन टेररिस्ट और टेररिस्टों को इंडिया के, ईरान के अंदर एंटर करवाया गया, ईरान ने सर्जिकल स्ट्राइक, हवाई हमलों से सर्जिकल स्ट्राइक कर दी, जिसकी वजह से उसके बॉर्डर इलाकों के अंदर आर्मी पर्सन्स और साथ में एक तो आर्मी और साथ में जो जैसे भी कहा जाए कि टेररिस्ट्स मारे गए। जबरदस्त लेवल पर अटैक हुआ। यहां पाकिस्तान की फजीहत हो गई है कि आपके देश में घुसकर आपके पड़ोसी अगर मार रहे हैं तो या तो आप में इतना गूदा होना चाहिए, इतनी कुव्वत होनी चाहिए, इतनी ताकत होनी चाहिए कि आप रिटेलिएट कर सकें। और यदि आप रिटेलिएट नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब यह है आपकी एग्जिस्टेंस पर सवालिया निशान है, आप आइडेंटिटी क्राइसिस से गुजर रहे हैं, आपकी आइडेंटिटी पर सवालिया निशान है, आप पर खुद पर सवालिया निशान है, जिसका नतीजा आपको अपने देश की सॉवरेनिटी पर हमले के रूप में देखना पड़ रहा है। दुनिया जानती है, दुनिया जानती है, ओसामा बिन लादेन जो आपके जीजाजी हुआ करते थे वो आपके देश में मारे गए हैं। यस, अमेरिका ने घुस के मारा और आप कुछ नहीं कर पाए। भारत ने आपके देश में घुसकर एक नहीं दो दो बार स्ट्राइक किए, आप कुछ नहीं कर पाए। अब ईरान ने नंबर लगा दिया है। ये असलियत में सर्वाइवल, ये असलियत में आपका आइडेंटिटी क्राइसिस है और ये आइडेंटिटी क्राइसिस आपके देश को ले डूबेगा। ये आइडेंटिटी क्राइसिस अक्सर डिसइंटीग्रेशन की तरफ ले जाता है और पाकिस्तान डिसइंटीग्रेशन की तरफ बढ़ रहा है। पाकिस्तान अपने पांच टुकड़ों की तरफ बढ़ रहा है। अब यहां पर पाकिस्तान के एक नए नए हस्बैंड कहो या खसम कहो, China, sorry I am using this word, लेकिन फ्रस्ट्रेटेड कंट्री है यार पाकिस्तान। पाकिस्तान को देख के फ्रस्ट्रेशन होती है, उसकी हरकतें ही देख के फ्रस्ट्रेशन होती है कि what type of country that is.
अब चाइना, अगर चाइना को देखा जाए तो ऑब्वियस सी बात है, चाइना इस पाकिस्तान को बचाए रखने के लिए पूरी ताकत लगाकर बैठा हुआ है। और यही रीजन है, यही रीजन है कि अगर आप देखेंगे तो चाइना, पाकिस्तान, ईरान का एक ट्रायंगुलर कॉपरेशन बनाने की कोशिश की गई, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है ट्रायंगल ऑफ कॉपरेशन जो है उसमें ट्रायंगल बना कहाँ, जबरदस्ती वाला है। ट्रायंगल के अंदर तीनों पार्टीज अगर एक दूसरे के साथ किसी तरीके का ट्रायो या ट्रायंगल बनाती तो बात भी है। ये तो एक टेढ़ी मेढ़ी लाइन है, इस टेढ़ी मेढ़ी लाइन को जबरदस्ती ट्रायंगल कहा जाए तो दिल को सुकून दे, दिल को सुकून देने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब टाइप की बात आ जाती है। और ऐसा नहीं है पाकिस्तान, ईरान और टर्की जो है और चाइना जो है ये कोशिश नहीं कर रहे कि, और खासकर चाइना कोशिश नहीं कर रहा कि इनके बीच में किसी तरीके की सुलह हो जाए। लेकिन और यही रीज़न है कि इस्लामाबाद से ईरान के थ्रू होते हुए टर्की तक की एक रेलवे लाइन की बात की जा रही है, जिसमें पार्कोर और उजुनलुंग एयरवे लाइन, रेलवे लाइन, जिसे इस्लामाबाद इस्तांबुल रेलवे लाइन कहा जाता है, इसके बारे में डिस्कशन चल रहा था। लेकिन फिर प्रॉब्लम यही है कि पाकिस्तान और ईरान के बीच में वो रेलवे लाइन तो ठीक है, लेकिन जो पाकिस्तान के नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, जो पाकिस्तान को <clears throat> जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ही मानने को तैयार नहीं है और पाकिस्तान की गवर्नमेंट से कहीं ज़्यादा डोमिनेटिंग है, ये वही पाकिस्तान है जो कि डैनियल पर्ल नाम के पर, जो पत्रकार थे उनकी गर्दन उतारने वाले को गेस्ट हाउस में रख रहा है और ये कह रहा है कि गेस्ट हाउस में ही इसकी कैद पूरी हो जाएगी। ऐसा व्यक्ति जिसे गेस्ट हाउस में ही कैद पूरी करने की बात की जा रही हो, ऐसा देश जो बेशर्मी के साथ आतंकवादियों को गेस्ट हाउस में रखने को ही जेल बता रहा हो, ऐसे देश के साथ ईरान कैसा भी है, टेररिस्ट नहीं है, वो अपने घर में टेररिस्ट नहीं पालता। ईरान अमेरिका से फेस टू फेस लड़ता है, किसी का पिट्ठू नहीं है, किसी का पिछलग्गू नहीं है, अपनी आइडेंटिटी रखता है और अपनी आइडेंटिटी के लिए लड़ रहा है। आज नहीं तो कल सरवाइव कर जाएगा। पाकिस्तान के साथ प्रॉब्लम यह है, पाकिस्तान अपनी आइडेंटिटी खो बैठा है भारत से लड़ने के नाम पर और कश्मीर लेने के नाम पर। भारत से लड़ने के नाम पर और कश्मीर ले, कश्मीर, कश्मीर लेने के नाम पर अपनी आइडेंटिटी इस हद तक खो चुका है कि अब वो खुद अपने पैरों पर नहीं खड़ा हो पा रहा या अपनी आइडेंटिटी नहीं बता पा रहा, अपनी आइडियोलॉजी को डेवलप नहीं कर पा रहा। यही कारण है कि दूसरे देश, दूसरे देशों को परेशान करने के अलावा या आतंकवादी या नॉन स्टेट एक्टर्स के थ्रू काम करने के अलावा पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है। नतीजा उसका यह बुरा है उसका नतीजा ये है कि आज के दिन पाकिस्तान एक आइडेंटिटी, एक डिसइंटीग्रेशन की तरफ बढ़ता जा रहा है। और ये हमले, भाई जब किसी देश की सॉवरेनिटी पर हमले होने शुरू हो जाएं, जब किसी देश की संप्रभुता पर हमले होने शुरू हो जाएं, तो ये समझ लीजिए दोस्तों मामला खराब है, देश के अंदर बहुत समस्या है। और अगर आप सामने खड़े होकर उसके मुकाबला करने के लिए तत्पर ना हो, तैयार ना हो। तो दोस्तों ये एक छोटा सा एनालिसिस था पाकिस्तान के ऊपर ईरान के सर्जिकल स्ट्राइक का और उसके पीछे के रीजंस का। हम अब फेसबुक पर भी अवेलेबल हैं, तो आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें। यूट्यूब के अंदर हैं तो वहाँ पर भी लाइक सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को देखें। धन्यवाद।